केमिस्ट्री और यह है और इंग्लिस का भी आपका हो चुका है ठीक है उसका भी मैं जल्दी से ले क्या हो जाओंगी ठीक है देखिए आगे हाँ तो बिटा यह आपका है केमिस्ट्री का इसमें 40 क्वेस्ट्री को कर ले रहे हैं अब वही चीज है जो मैंने पहले बताया था क्या करना है आपको सबसे पहले कज़या है क्या अपना answered माईन में रखना हा ही करना है जैसे बताना है मुझे अपने comment box में कि comment box में कि मैं हम इस score हमारा इतना आ ठीक है questions ज्यादा hard नहीं है सही है moderate level questions है और इसका paper कुछ भी लोग बोल रहे थे कि वह दी easy paper है तो easy नहीं ऐसी question आते हैं आपके ठीक है easy नहीं है लेकिन question इसी type के आते हैं आपके अब एक बच्चा और बोला था मेरे से बेटा कि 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 आपको क्या लगता है बेफालतों में क्यों बैकारी हो बच्चों को आपको क्या लगता है कि question यहीं आएगा इसाइप पर आएगा तो मैंने का question ऐसे आएंगे मतलब मैं बता रही हूं 2022 के हसाब से question आपके easy question आए थे 2022 में तो मैंने easy questions आपको दिये हैं ठीक है easy questions मतलब moderate और easy के बीच में है आपके यहीं question नहीं आएंगे लेकिन type of the question मैंने बताया है तो यहीं question नहीं आएंगे ठीक है दिमाग में रखना ही चीज चलिए फिर question देख लेते हैं question है आपका first poll रहे है what is the balance यह question का यहीं पुछा आपसे boron की boron किस family का है आप यहीं बताना मुझे आप boron family का है यह लेकिन किस block का है तो वह है आपका P block का boron की का P block से belong करता है और group कौन सा है इसका यह group आपका 13 ग्रूप है 14 15 16 आपके 18 ग्रूप होते है 13 से लेकि 18 ग्रूप होते है आपके P block में तो यह 13 ग्रूप का होते है different atomic number but same mass number ठीक है यह आपके 18 ग्रूप की definition होती है ठीक है तो इनका example पूछा है आपसे isotopes क्या होते है isotopes में ध्यां से सुनना same atomic number but different क्या होता है mass number ठीक है तो यह आप याद रखना isotopes की isotones भी होते है isotopes होते हैं जो same number रखने किसका neutrons का लेकिन proton and electron उनके different होते हैं ठीक है तो मैं example पूछा आपसा आपसा आपका example क्या होगा था इसमें first option सही हो जाएगा 18 organ 40 यह आपका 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 एक्जामपल हो जाएगा ठीक है बागी जो यह वाला example है यह वाला यह आपका example है next question लेकिए next question आपका third बोल रहा है last element of transition element का क्या है आपको last element बोलता है transition element transition element होते है transition element होता है d block d block के सारी element transition element कहलाते है ठीक है और पूछा है आपसे last element last element में देखिए last में आपके zinc cadmium margari यह आपके last क्या होते हैं element गोदे transition element के transition element आपके d block में आते हैं और in a transition element आपके f block में आते हैं ठीक है तो इसका जो option क्या हो जाए क्या हो जाए बटा आपका hc का option हो जाएगा next question देखे next question है आपका fourth acidic character of the oxide oxides के acidic character पूछे हैं तो जो oxides हैं इसमें बटा कौनसा है यह है आपके किस group का है यह आपका 14 group का 14 group के हैं ठीक है 14 group के सभी example दे रखे हैं आपको 14 group के दे रखे हैं तो उनकी जो निमोनिक उतियर 14 group की मैंने कैसे यह किया है मैंने यह किया है कौनसी गीता इसनेया प्रभा ठीक है तो कौनसी गीता इसनेया प्रभा यह आपका निमोनिक है group 14 को याद करने का बागी आपको oxide और character acid character बताना है oxides का तो वह जाएगा आपका as we go down the group आपका जो acid character होता है वो decrease होता जाता ठीक है next question देकि next question है आपका fifth बोल रहा है as we go down the group atomic radio ही क्या होता है as we go down the group generally आपकी जो वो होती है acid atomic radio ही होती है वो क्या होती है बताए जरह मुझे सोच लेना अपना question वो increase होती है ठीक है next question देकि next question आपका यह है six order of decreasing electronegativity of hydride of hybrid orbitals is तो आपको order बताना decreasing electronegativity का of hybrid orbitals का ठीक है okay तो आपको इसका बताना ही decreasing electronegativity hybrid or vitals का तो इसमें क्या हो जाएगा बिटा इसमें हो जाएगा आपका as we go down the group आपकी SP जाता होगी SP2 उससे कम होगा उससे कम आपकी SP3 होगी ठीक है next question देकिए next question आपका next question स्राइवन है वालत है बुड़ था इसका तो बुड़ की साब से कोल ही होगा next question देखिए next question आपका 8th बोल रहे है बेटा next question देखिए next question आपका यह वाला water cannot be used in water किसमें यूज़ नहीं किया जाता तो वो किया जाता है इसमें आपका option है oil fire होगा forest fire होगा electrical fire होगा या फिर आपका बौथ A and C होगा तो आपका option हो जाएगा D आपका सही है बोथ A and C में आपका water cannot be used होता ठीक है इसमें देखिए इसमें next question आपका यह goldsmith यूज़ दैस part of the flame for melting gold तो for melting gold के लिए जो flame यूज़ की जाते है goldsmith की इसमें क्या होता है उसकी outer layer पर क्या होता है तो middle layer होती है inner layer होती है फिर आपकी बोथ A B and C होता है तो आपका होता है वो outer most जो आपकी part होते है goldsmith uses outer most part of the flame आपका question है यह वाला acid rain is very harmful for acid rain का जो example है वो आप सबसे पहले देख रहे हो तो आसान मैं जैसे मैंने याद किया है बैसे मैं आपको बता दे रही हूं आसान तो A से हो जाएगा acid rain ठीक acid rain और SASE हो जाएगा आपका SO2 और NA से हो जाएगा आपका NO2 यह आपके example होते है acid rain के याद रखना ठीक है इसका जो आपको पता acid rain के आपको पता है उपर से बारिस होगी ठीक है बारिस में crop भी आपकी आती है crop में भी पानी लगता है building जो आपकी उतनी घर होते है उन पे भी पड़ती है ना बारिस सोईल है आपकी उसमें भी जाएगा पानी नीचे ठीक है तो आपकी harmful सब के लिए होता है crop, building, soil सब के लिए acid rain harmful होती है तो all of these आपका option इसमें सही हो जाएगा ठीक है next question देखे next question आपका 30 बोल रहा है which one is used for making soup polish इन PCR A stand for PCR A attributed for किसे रहे होता है तो बहुता है बता ही यह public conservation research association या फिर petroleum conservation association या फिर public council research association या फिर partial counting remaining association तो वह होता है आपका B option सही है इसमें ठीक है next question देखे यह next question आपका यह black gold is actually black gold actually होता क्या है तो बहुता है petroleum ठीक है petroleum आपको option सही हो जाएगा next question देखे नएसकोशन आपका 16 and alloy is a homogeneous mixture of the alloy है वो किसके homogeneous mixture से मिलके बना हुआ है तो वह होता है बिठा तू और more metal से मिलके alloy बना हुआ होता है ठीक है next question 17 बोल रहे है which of the following is not alloy इनमें से कौन सा है जो alloy नहीं है तो इसमें से है आपका option क्या हो जाएगा steel stainless steel या फिर आपका option हो जाएगा बो जाएगा आपका stainless steel आपने देखा होगा जो चाकू होते है न मेरे गरप एक चाकू है उस पर अल्यड़े लिखा हुआ है कि यह stainless steel का बना हुआ है कोई बर्दन होता है तो इस पर लिखा होगा होता है कि यह stainless steel का है ठीक है next question देखी next question है आपका 18 बो आपका थैसेत बनता है ठीक है तो आपका सी इउफिर्स अंच्यायी हो जाएगा ठीक है सब्सके नइस को इस अफिर्सेटि अफिय्य चाहिवश्य इस चाक हो जाएगा तAUL रहे लिखा हो च्वश्चिन Прक है जो ब्लुच प्लूफ उल इस मेरे को सिंग दुख यह को ऩशा unbreakable and can be used as a substituent for glass तो इसमें से unbreakable आपको बताना है plastic और वो किसके लिए भी कहती है used as a substituent for glass के लिए तो वो कौन सा option आपका यह हो जाएगा perfect ठीक है next question देखी next question आपको 22 बोल रहे हैं some recently discovered man-made जो आपकी materials है offer very little resistance to the flow of electrical current at low temperature they belong to the category of तो इसमें से आपको बताना है question इसका answer हो जाएगा आपका 22 आपको question बताना है यह वला आप बताना है यह वला आपको बताना है ठीक है तो यह आप बताएं नजी तो आपका next question है यह 23 बोल रहे है law of constant composition does not hold good for ठीक है तो इसका option हो जाएगा आपका बता दू मैं आपको इसका option है बिटा आपका non stoichiometric compounds ठीक है next question hopefully यह मैंने सभी से पढ़ लिया है और मरी जीवना tank twister हो जाता है यह जी बता रही हूँ मैं चलिए next question है आपका numerical है यह तो numerical आपका अए दिखो numerical बहुत ही कम आते हैं थे थीक है और या फिर सारे theoretical questions ही आते हैं तो आप ना 30 questions पर धंदे नाथए इस बार का last year का pattern यह था ठीक है इस बार का पता नहीं किया होगा तो आप देख लेना मैं नुमरिकल भी मैंने बहुत सारे करा दिया हैं आपको चिंता करने के जरूद नहीं है फिस्क के मैंने नुमरिकली करा हैं मोस्ली और केमिस्ट्री के हैं जो केमिस्ट्री के मैं मॉक टेस्ट भी आपको डाल दिया है ठीक है आप देखिए नेस स्वेशन आप 24 what will be the molality of the solution which contains 5.85 gram of NaCl and per S आपका solid है और per 500 ml तो आप देखिए molality का formula क्या होता है molality की formula होता है आपका m equals to number of moles number of moles ठीक है upon volume in liter ठीक है यह आपका होता है क्या formula होता है आपका इससे पुट करना है आपको number of moles क्या होंगे देखिए यहां से निकालो number of moles तो number of moles यहां से निकालेंगे आप of moles equals to आपका हो जाएगा 5.85 upon आपका हो जाएगा यहां पर इसका जो इसकी value हो जाएगी NaCl की जो molecular weight है वो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा 58.5 आपका करका देख सकते हो 23 और 35 ठीक है into हाफ का क्या है आपको volume डी करना है तब con क्या करना क्या करना है तो volume और अहां सिसका देखिए ओनतल जाएगा पर कितना कच जाएगा यहां पर कच जाएगा आपका दो जीरो यहां से ऐसे हो जाएगा और फिर आपका जो option आजाएगा option क्या आजाएगा आपका बताएगे मुझे 10 है नीचे ठीक है आपके 10 है नीचे तो 10.2 के something आपका answer आ रहा है 24 का आपका C option सही हो जाएगा ठीक है इतना ही आएगा मेरे साब से तो आपका point 2 यह इतना ही आएगा ठीक है point 2 mole per liter हो जाएगा option चेक कर लेना एक बार दोबारा से रीचेक कर लेना आप लोग रीचेक तो कर सकते हो बहुत easy question है 25 question देखो which of the following laws will represent the pairing of electrons in a subcell after each or vital is filled with an electron ठीक है तो आपको यह बताना है कि यह statement किस ने दिया था तो इनमें से लोग बताना है represent the pairing of electron in a subcell एक pair of electron एक subcell में जाता है ठीक है एक subcell में जाता है हाँ और last year का question क्या था वो पैदा magnetism था और मैंने spin के चकर में बटा वो diamagnetism का बता दिया था कि spin तो ऐसे ही होते न एक उपर जाएगा फिर नीचे तो है next question देखिए next question आपको 26 बोलता है according to mot mot के theory के द्वारा जो molecular orbital theory होती है उसके द्वारा जो c2 molecule होता है has क्या रखता है तो c2 molecule आपका रखता है c1c ठीक है यहां पर दो है तो वन आपका हो जाएगा sigma और एक हो जाएगी पाई आर की ठीक है तो आपका first option सही हो जाएगा next question देखिए next question आपका 27 बोल रहे है what is or are the uses of enthalpy changes के uses क्या होते है तो आपको बो बताने है तो इसका option है बीटा को क्या हो जाएगा इसका जो option बता दूँ मैं आपको आप माइन में रखना आप तो हो जाएगा बोत a and b ठीक है बताना है मैंने एक numerical आपको करा दिया है यह वाला आपको करना है ठीक है इसका जो answer आएगा वो क्या आजाएगा मैं बता दूँ आपको इसका answer आएगा one आप calculate करना इसका answer ठीक है pH आपको निकालना तो pH easily निकलाएगा बहुत ही simple question है ठीक है आप कर दीना है next question देखी 29 बुल रहे है which of the following statement about amorphous solid is incorrect इसमें से बताना आपको कि amorphous solid होती है उनके लिए incorrect है इसमें से कौन सा option तो वो है आपका they are anisotopic ठीक है यह आपका गलत है next question देखी next question आपका यह solid state से बोल रहे है आपसे example of unit cell with crystal crystal allographic dimensions ठीक है तो a is not equal to b b is not equal to c और a equals to gamma equals to 90 degree है beta is not equal to 90 degree ठीक है तो इसमें से आपको पताना है क्या होगा rhombic sulfur होगा which of the following has frequent defect का तो यह तो सभी को पता होगा तो यह तो सभी को पता होगा बहुत ईजी कोईशन है तो यह का एजी बिया ठीक है next question देखी next question आपका 32 बोल रहे है air at sea level is found to be dense air के sea level पे found to be dense दिखती है ठीक है this is accordance with किसके air at sea level क्या होती है this question 33 बोल रहे है the oxygen number of carbon in इसमें तो इसका जो oxygen number हो जाएगा यह भी आप निकाल लेना इसलिए निकाल लोगे इसका 0 होएगा ठीक है कैसे बिता देती हूं आपको c हमें निकालना है ठीक है plus 2 यह होता है इसका और minus का 1 into 2 यह इसका वह जाएगा ठीक है equals to 0 तो यह minus का 2 और plus का 2 कर जाएगा तो 0 आजाएगा ठीक है next question देखी next question आपका 34 बोल रहे है first order reaction takes 40 minutes for 30% decomposition then t half क्या होगा आपका ठीक है तो इसमें जो option आगया आपका option आएगा आपका b 77.7 minute आप यह भी आप question निकाल सकते हो जीली बहुत ही easy question है तो निकल आएगा ठीक है यह नहीं निकाल रही है मैं भी वरे ग्रिगनार्ड रिज़न्ट क्या होगा ग्रिगनार्ड रिज़न्ट क्या आपका ग्रिगनार्ड रिज़न्ट आपका कौनसा है ड्राइधर में रिगनार्ड रिज़न्ट की जाती है जह आर एमजी एक्स जो होती है ड्राइधर की प्रिजन्स में की जाती है फिर 38 का question देखिए, aldehyde are oxidized to carboxylic acid by, तो ये इसका option हो जाएगा, तो ये हो जाएगा, आपका हो जाएगा, 38 का भी, टॉल इन रियसेंट है, aldehyde are oxidized to carboxylic acid by, टॉल इन रियसेंट के तोरह, फिर देखिए, 39 बुल रहा है, the dehydration product of ether क्या होगा, तो dehydration product of ether होता है, alkyne आपकी, alkyne तो आपने देखा होगा, alkyne देखो, r double bond, r ये alkyne होती है, r single bond, r ये होती है आपकी alkyne, और r triple bond, alkyne sorry, और ये होता है alkyne, ये kain होती है, alkyne, ठीक है, ये keen होती है, keen, और ये होता है keen, ठीक है, next question देखिए, next question है आपका, ये 40 बोल रहे हैं आपसे, कि the raw materials for the commercial manufacture of DDT are, raw material आपको बताना है, commercial production of DDT के लिए, तो इसका जो option हो जाएगा, आपकी options है, आप माइन मेरकना पर options, तो बोले हैं, क्लोरो एंजीन and क्लोरो मीथिन, ये आपकी options है, thank you so much for watching, my take care, और आपको questions कैसे लगे, मैं जब बताना, आपका mock test कैसा गया, ये मतला हमने रीड किया है, कि आपके ऐसो questions आ सकते हैं, ये question नहीं आ जाएंगा, जो हम पढ़ा रहे हैं, वही question नहीं आ जाएंगा उदर, हम type of the question करा रहे हैं, कि इस type से आ सकते हैं आप questions, ठीक है, ये बात क्लियर रखना आपने माइन में, okay, bye, take care.